जहिन दोस्तों कैसे आप लोग मैं अच्छा हूँ आशा करता हूँ अब अब अच्छा हूँ के तो भाई यहाँ पर मुझे हूँ गरीब तीन महिन है तीन महिने से मैं घर का रिपेरिंग का काम करा रहा हूँ एक सपना है यह घर नहीं था बिल्कूल धाचा खड़ा था अब घर के ऊपर तो यह और वीडियो बनाऊँगा अब घर का हालाद देची चारों तरफ काम चल रहा है जो आए तुछ लगी नहीं राएक करता हूँ फिर देखिया तो यह है मेरे घर का कंडिशन तीन महेने में क्या क्या हुआ है अभी कुछ लगी नहीं राएक हुआ है तो ठीक है जो भी हो रहा है काम चल रहा है अभी पता नहीं कितने दिन और काम चलेगा तो थोड़ा सा घर दिखा देता हूँ मैं को दिन बर आपनी काम करकर थक जाता है यार पूरी तर ठक जाता हूँ खाना बनाने वाला भी कोई नहीं हाँ तीन मैने से सर्वाइब कर रहा हूँ जहां दिलाता है खाता हूँ लेकिन अभी प्रोब्लम ही है कि टाइस लगाने के लिए जो यह मेरे लोग निस्त्रिया है पहले जीनी मैं खाने साथ में गया, खाना बहुत ही ज्यादा बेकार था तो आज अभी डेली साम को मैं क्या करता हूँ कि एक सब्जी बनाता हूँ, रोटी बजार से खरीद के लाता हूँ फिर हम खाते जाएं तो वीडियो बनाने का मेल मकसद है कि आज मैं सोया चाप की सब्जी बनाने जा रहा हूँ देखिए कैसे बनता है, अच्छा बनता है, खराब बनता है, वो तो बाद में पता चलेगा, क्योंकि मैं भी कोई एक्सपर्ट नहीं है तो चलिए, बिडियो बनाते हैं, सोया चाप की और खाना बनाने के लिए कोई बड़ा सा सेट अप नहीं है, जैसे तैसे आप देखी सकते हैं, छोटे से टेबल पे बना रहा हूँ सर्वाइब कर रहा हूँ, एक रूम थोड़ा सा कंप्लीट हुआ है, इसी में अपना सारा समान रखा हूँ, वही काम चल रहा है, तो प्लीज, आप फोकस सबजी पे कीजिएगा तो सबजी के पहले साब सफाई जरूरी है, मैं करता हूँ और आप भी कीजिए इसको बनाने के लिए मैंने कडाही चड़ा दिया, और ये बहुत सारा प्याज, हरी मिर्च, और मैं जिंजर गाली का पेस्ट यूज करूँगा है, लेकिन थोड़ा सा अधरा करलासन बचा हूँ गा था, ये मेरे बसकी बात नहीं था छिलना है, फिर भी थोड़ा सा बचा सोया चॉप, सोया चॉप आप निकाल के दिखाता हूँ, फर्स्ट टाइम मराने जा रहा हूँ तो ये इस टाइप का होता है, ये बिल्कुछ सोया बीन होता है, फोर्चून वायल, चुकि ये मुझे फ्राई करना है तो तेल खूप सरा चाहिए इसमें, तो ये इतना तेल तेल गरम होने का इंतजार करता हूँ, एक पेकेट में आठ है और ये कंपनी है कौन सी है मुझे ये नहीं पता है, इसको लो फिल्म पे फ्राई करना है, तो चलिए इसको अब डालते हैं, तो इसको एक ही बार में डाल दिया हूँ, बस इतना ध्यान रखना है इसको लो फिल्म पे फ्राई करना है, क्योंकि ये फूलता है और जब बिल्कुल ये भी तो चोटा है, फ्राई होने के बार देखिए कैसे एक कलर चिंज होता है, और ब्राउन होने तक इसको भूजना ह अब ये गोल्डन ब्राउन हो चुका है तो बस इसको निकालते हैं देरे देरे ले तेल इकदम गरम है और आप ये मेरा हाथ का मसाला दे सकते हैं जीरा लॉंग डाल थीनी एक बड़ा इलाची और दो छोटा इलाची इसको तोड़ दिया हूँ दिखाईने देरा आपको अब इसमें डाल दे है इसको बस पटाका मार रहा है इसको मुश्की सिर्फ 30 सेकेंडिया एक मिर्ट तक भूलना है और इसमें अब ये जो मैंने प्याज बारिक कटा हुआ है प्याज मिर्च और लासन अब मैं व्यूडियो अकेला बना रहा हूं इसको थोड़ा थोड़ा करकर डाल सकते थे लेकिन मैं एक ही बार डाल रहा हू अब इसको बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुका है अब देख सकते हैं इसका कलर रहा हूं बहुत ही लोग फ्लेम पर प्राई किया हूं इसको और बीचे मैंने ये जिंजर प्यार्ली का पेश्ट डाला था लासन अदरख चिलना मेरे बसकी बात नहीं है तब इसमें शुरुआत होगी मसालों मसाला में सब गोल्डी है थोड़ा सा हल्दी इसको थोड़ा मिला ताकि ये पकता रहे उसके बास से मैंने यूज किया है सब्दी मसाला में मीट मसाला यूज किया है थोड़ा सा इसमें जो इसका स्वाध है निखर के आता है तो मसाला देखते हैं लगबग 2-1.5 टेबल इस्पूर्ट मैंने मसाला डाला है थोड़ा सा ये अपना गोल्डी का कस्वीरी मिर्च पावडर तो यहां पे सारा मसाला मेरा खतम हो चुका है अब इसको मैं 3-4 मिनट फ्राइ करूगा ताकि मेरा मसाला अच्छी तरह से पक जाए ये मसाला दो मिनट हो चुका है तब इसमें मेरा ये जो टमाटर है तीन मेडियम साइज टमाटर काटाऊं इसको भी दो मिनट ताकि मेरा तमाटर अच्छी तरह घुल जा है लेकिन जब आप इसको बनाते है न तब तमाटर और जो प्याज है अगर इसको आप नेक्टी में ग्राइंड कर लेते हैं तो इसका ग्रेवी बहुत ही सुंदर बनेगा मसाला भूझते में जो मिनट हो चुका है इसको अब जाएगा थोड़ा सा पानी ताकि ये मसाला मेरा अच्छी तरह पक गया है अफिर इसको भी जो मिनट तक हो भूझेंगे वर गष्चर decor इसकी आप अभी सेही देख सकते हैं दके अभी इसको थोड़ा पकाना बाकि ये थोड़ा दे दिश्क भहुत सारा काम बाकि है जो जो औरते खाना बना रही है फ्लक दिन से शुरोड़े तहो म हावह दे कोसिज कर रहा हो मैं आप दक्रिटे बंता कैसा ऐ अघसा मंदना इसका इसमें पाने डाला अपना सवबिंख डूप टाल दियाँ से ओधल करेवी इसमें पाने डाल इसमें। सवबिंख ड्रूप डाल दीया. अबसे सवा जाब करें बूरिशान सहने का एक मितलनी का बखाया है। उसका टेस्ट बहुत हिला जबाब होता है तेले ठीक है इंतिजार कीजिए पकने का बॉलिंग होना सुरू हो चुका है पकते हुए हो गया करीब 20 या 25 मिनुट ओहो गैस मैंने बीच में बंद कर दिया था सौरी उसके लिए देखिए भाई ये भाई साब क्या रंगत आई है इसकी और खाने में तो क्या मज़ा आएगा बताने सकते हैं जब खाऊंगा न तो उसका भी देखिए यह है सोयाबी चांप देखने में तो बहुत से खुब सुरूद बगर है खाने में कैसा लगता है अब अपने घर में प्लीज ट्राइ कीजिए इसको बिल्कुल भेज है भेज सोयाबीन चांप दरौली में एविलेवल है और खाने में तो बिल्कुल आप एक बार खाईए फिर मुझे बताईएगा आपने कैसा सब्जी बनाएए तो भाई ये सोबिन चांप थोड़ा सोरी थोड़ा सखा के मुझे याद आएक ने रिकोडिंग करना था कोईसन भलबा मिस्ट्री बहुत अच्छा बना था बहुत बनी हाँ तारा कोईसन लागता कोईसन लागता था खाए में बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा बनादा मने का होई में तीर दे चिकोणा चिकोणा हो स्वाविन चांप हो देखा बिचवा में लोकडी बफाज जाई बहुत बनी हाँ भाई देखिये न किसा रगत उतरा है इसका अच्छा के देखिये दोनों मेरे भाई जो टाइस के मिस्त्री है वह दोनों है एड मिस्त्री उनका अपना जो साथ में रहते हैं और जो सब्जी बनाना एक्टिली बहुत बहतरिन बना है अब बदा ली सित्ते हैं कडाही में बचा ही नहीए अब थोड़ा सा बचा है यह बंदा हिसाब सका रहा है अभी बहुत टेस्टी बना हुआ है वीडियो को इंजवाए किजिएगा और ऐसा सब्जी घरें बनाएगा चलिए उक्के बाई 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 दयान लखेगा